नमस्कार्णी उश्वाणी बिहारी नीज में आपका स्वागत है आज वह 27 सितंबर खब्रों के और बढ़ने से पहले आपको बताना चाहूंगी कि अगर आप भी धर्म और अध्यात्म से जुड़े तत्यों को जानना वो सुनना पसंद करते हैं तो आप पकडंडिया यूट सुर्खियों पर डिस्टी बिहार ने 238 रिक्तियों के लिए जारी किया नोटिफिकेशन सिक्षक बहाली परकडिया को लेकर सिक्ष मंत्री ने कहा धैर ये रखें स्वास्त विभाग हिर्दे संबंधी समस्याओं का मुफ्त में इलाज कराने की दे रही सुविधा निकाय चिना के पहले चरन में 1804 प्रतियाशी मैदान में विश्टी चैंपियन आस्ट्रेलिया को T20 सिरीज हडा कर भारत ने बनाया दो विश्टी रिकॉर्ड अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों के और विस्तार से दे उस्टी बिहार ने 238 रिक्टियों के लिए जारी किया नोटिफ्रिकेशन बिहार साइन्स And Technology Department आफिसर अटेंडेंट के कुल मिला कर 238 रिक्तियों परभरती के लिए रिक्रेट में नोरिफिकेशन जारी किया है इसके लिए अगर सक्षनिक योगता की बात की जाए तो आवेदक को मैट्रिक पास होना जरूरी है इच्छो कर योग्यों मिद्वार इस वैकेंसी नोटिस से जूरी हुई समस्त जरूरी जानकारी और आवेदन करनी के लिए इस वीडियो के इसी पेच्पर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिये गए विव लिंक पर जरूर क्लिक करें आवेदन करनी की अंदिम तारिक 31 ऑक्टूबर 2022 है विस्तरत जानकारी के लिए आप ओफि सवाल कर रहे हैं कि साथवे चरण में सिक्षकों के न्यूक्ति कप की जाएगी साथ ही इसे जल्द से जल्द करवाने की मांग भी कर रहे हैं इस विश्वय पर जब सिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर से बात की गई तो उन्होंने सिक्षक अव्यर्थियों को धैर रखने को कहा है उन्होंने कहा है कि सरकार ने जो संकल्प लिया है उसे जरूर पूरा किया जाएगा लेकिन लोगों को केंद्र सरकार से भी पूछना चाहिए कि 16 करोड रोजगार का क्या हुआ प्रोफेशर चंदरुशेखर ने कहा कि नितीश सरकार ने 20 लाख युवाओं को रोजगार देने का जो वादा किया है सरकार आने वाले समय में उसे जरूर पूरा करेगी वैशाली बहुत सब इस वज़ा से है बेहत खास वैशाली बहुत सब खास तौर पर जैनियों का मुख्यते ओहर है जो जैनियों के 24 फे तर्द कर भगवाद महावीर के सम्मान में मनाया जाता है वैशाली एक प्राचीन गाउं है जो हाजीपूर के उत्तर दक्षिन में 35 किलोमेटर की दूरी परिस्थित है यह अस्थान पुड़ा तात्विक अस्थानों के लिए जाना जाता है जिसमें बुधस्तूप, अशोकस्तम, अभिशेक, पुसकरानी तथा अन्य शामिल है भगवाद महावीर का जन्म वैशाली से 4 किलोमेटर की दूरी परिस्थित कुंडलपूर में हुआ था पर्तिवर्ष बैसाख पुर्णिमा को यह उत्सा मनाया जाता है जो पहले हिंदू महिने की पुर्णिमा होती है ऐसा माना जाता है कि इसापुर्व तीसरी शुताब्दी में भगवान बुध यहां आएगे चाय की खेती पर सरकार दे रही है 25 परतिशत का अनुदार 25 परतिशत तक का अनुदान दे रही है जिसमें राज़्व के किसानों और वेक्तिगत निवेशकों को कुलिकाई लागत पर 15 परतिशत तक का आर्थिक अनुदान दिया जाएगा वहीं किसान उतपादक संगठन को 25 परतिशत तक का अनुदान मिलेगा अनुदान की राज़्वी के लिए बागवानी में भाग याधिकारिक वेबसाइट horticulture.bihar.gov.in पर विजिट कर सकते हैं 29 सितंबर से चलेंगी बिहार को आने वाली ये special train दिवाली चट पर बिहार की और रुख करने वाले रेल यात्रियों के लिए अच्छी ख़़़ है अगर आप भी तेवहार में बिहार आ रहे हैं और ट्रेन में यात्रा करने वाले हैं तो यह ख़़़ आपके लिए हो सकती है बता दे कि हर साल भारतिये रेल दुर्गा पुझा चट दिवाली जो ऐसे बड़े तेवहारों पर यात्रियों के भीड को देखते हुए special train चलाती है ऐसे में इस बार भी भारतिये रेल द्वारा कई पुझा special train चलाया जा रहे हैं आपको बता दे कि 29 सितंबर से लेकर 13 नवंबर तक विहार के लिए पुझा special train की विवस्था की गई है इन ट्रेनों में अम्रित सर पटना अम्रित सर एसी सुपरफास्ट special train दिली गया नई दिली रिजर्ब सुपरफास्ट फेस्टिवल एक्सप्रेस आनंद विहार जोयनेगर आनंद विहार a special train और भागलपूर आनंद विहार a special train शामिल है स्वास विवाग हिर्दे संबंधी समस्याओं का मुफ्त इलाज कराने की दे रही सुविधा हिर्दे संबंधी विमारिया आजकल आम होती जा रही है हर दूसरा इंसान हार्ट की समस्याओं से जूजता हुआ मिल रहा है या बिमारी का खत्रा 40 की उम्र के बाद बढ़ जाता है इन परिस्थीतियों को देखते हुए बिहार सरकार परदैश वासियों के लिए खास सुविधा मुहिया करा रही है बिहार सरकार के स्वास्त विभाग ने बिहार वासियों को करीब 15 दिनों तक लोगों को मुफ्त हिर्दै संबंधी समस्याओं का इलाज कराने के छूट दे रही है लक्ष्मी कांत जहां बिहार के दर्भंगा जुले में पैदा हुए थे वह एक जुलाई 1967 से तीन माइन 1970 तक भारतिये रिजर्व वैंक के आठवे गवर्नर के पतपर रहे लक्ष्मी कांत जहां बहारतिये सिविल सेवा के 1936 बैच के सदस्य थे उन्होंने बनारस हिंदू विश्विद्याले ब्हू, ट्रिरिटी कॉलेस, कैंब्रीज विश्विद्याले और लंदन स्कूल ओफ एकॉनोमिक्स सिक्षा प्राप्त की उन्होंने कैंब्रीज में अर् लुप सचीव बने और उन्हें 1946 के नए साल के समान में उनकी सेवा के लिए MBE न्यूक दिया गया, ट्रेनों में शुरू हुआ नवरात्री स्पेशल थाली, नवरात्री का समय है, ऐसे में कई लोग बिलकुल शुद्ध शाकाहारी भोजन करना पसंद करते हैं, उसमें भी प्याज और लहसुन के, इस बीच अगर आप कहीं रेल यात्रा पर निकलते हैं, तो आपको खाना पैक करने के ज़रूरत नहीं है, क्योंकि भारती ये रेल आपको बिना लहसुन प्याज के बिलकुल शुद्ध शाकाहारी भोजन उपलब्द करा रही है, और इसकी शुरु इसकी बिलकुल या 1323 पर कॉल करके भी खाना मंगा सकते हैं, भारतीय रेलवे की ओर से पूरे देश में लगभग 400 स्टेशनों पर यात्री इस सुविधा का लाव ले सकेंगे, इसके लिए आप अपने टिकट के साथ भी बूकिंग करवा सकेंगे बिजली रिचार्ज की राश्वी के बेऊड़े के लिए अभी और करना होगा इंतिजार बिहार में लगाये जा रहे है स्माच प्रिपेट मीचर से लोगों को खासा परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है जिसमें सबसे बड़ा जहनजट रिचार्ज का है इस स्थिती में कितने यूनिट बिजली खर्च पर कितना रुपया कटा ये आपको नहीं पता चल पाता है मतलब ये कि उन्होंने जिस राश्वी से अपने मीचर को रिचार्ज किया वो किस-किस मद में काटी गई ये पता नहीं चल पाता है इस बाबत बिजली कमपनी के CMD के साथ माह भर पहले बैठक भी हुई थी तैह हुआ था कि अब उपभुकताओं को उनकी रिचार्ज की राशी का पूरा विवरन मिलेगा लेकिन अब जो ख़वर सामने आ रही है उसमें कहा जा रहा है कि अस्मार्ट प्रिप्रेट मीचर लगाने वाली कमपनी फिर से बिजली कमपनी के साथ करार करेगी इसके बाद ही इस समस्या का हल संभभ हो पाएगा विधान सभा में हुआ तेज समीतियों का गठन विधान सभा के अद्यक शौवत बिहारी चौदरी ने बिहार विधान सभा में विधायको की नई समीति का गठन किया है मालूमों की लोक लेखा समीति के सभापती का पद विवक्ष को जाता है लिहाजा पुल जिप्टी सीम तारकिशोर परसाद को इस समीती का सभापती बनाया गया है वहीं बीजेपी विधायक नितेश मिश्रा को सुन्यकाल समीती का सभापती बनाया गया है और इसी तरह से 23 समीदियां गठित की गई है और उनकी जमेदारी पर पक्षी दल के निताओं को मिली है स्वास्विवाग के मुखे सचीब के आश्वासन के बाद जुनियर डॉक्टरों ने हर्ताल किया PMCH के जुनियर डॉक्टरों ने बीते दिन सोमवार को पाच दिनों के बाद अपना हर्ताल खत्म किया तरहसल यह हर्ताल मरीजों के परिजनों द्वारा किये जाने वाले अवहद्र वेवहार की वज़ा से था अस्पताल में अस्थानी युवकों से जड़प और मार पीट के मामले में जुनियर डॉक्टरों ने ओपीटी बंद कड़ा दिया था इसके बाद 20-30 दिन सोमवार को स्वास्विभा के अपर मुख्य सचिव प्रत्य अमरित के साथ बात्चुट के बाद डॉक्टरों ने हर्ताल वापस लेनी की घुशना की मुख्य सचिव ने मामले की कारवाई का आश्वासन दिया है मुखे सचीव के आश वाशन के बाद जुनियर डॉक्टरों ने OPD की विवस्था पुना बहाल करने की घुशना की 90,000 आंगन बारी की ट्रैकर एप के माधियम से हो रही निगरानी ताकि आँगन बारी के खिरिया कालापो की सुचनाय वर रिपोच समयकित बालविकास परियोशना निदेश वाले को मिल सके बालविकास परियोशना के कारेपालक निदेश वाकालो कुमार ने बताया कि पोशन ट्रैकर एप के माधियम से प्रतिदी प्राप्त होने वाली रिपोच को भारत सरकार भी सीधे देख सकती है आपको बता दे कि आगनबारी बच्चों के भूख और कुपोशन को से निपटने के लिए एक इक्रित बाल विकाल से सेवा कारिकरम के भाग के रूप में काम करती है इसके गठन का मुखे हो देश बच्चों को कोपोशन से मुप्त कराना है निकाय चुनाओ के पहले चुरन में 1,804 परतियाशी मैदान में बिहार में निकाय चुनाओ के तरियारिया चल रहे है इस निकाय चुनाओ के पहले और दूसरे चुनाओ के लिए नामांकन प्रक्रिया भी संपन्न हो चुकी है अब इंतिजार है 10 अक्टूबर का जब निकाय चुना के पहले चुरन की मतदान प्रकिरिया होगी बतादे कि पहले चुरन में कुल 12 नगर निकायों में चुना होना है जिसमें कुल 1804 प्रतियाश मैदान में हैं बतादे कि पहल चुरन में कुल 1865 प्रतियाशों ने नाम आंकन किया था लेकिन 61 ने नाम वापस ले लिया है पहले चुरन के चुनाओ के लिए तैयारी शुरू कर दी गई है IBSC ने शुरू की 10 और 12 वी बोर्ट परीक्षा की तयारी 23 की तयारियाश शुरू कर दी है इसके लिए बोर्ट परशासन परिकषा कंद्रों का अंदरधारन कर रही है जिसके लिए सभी शेत्री कारियाले अस्तर पर चार सदस्य कमीटी बनाई गई है जो यतर करेगी कि किश्व शहर में कहां और कितनी परक्षा केंद्र बनाई जाएगे बतादे कि कॉरोना संक्रवन के मद्दे नज़र 10 बी और 12 बी बोट्फी 242 के परक्षा दो टेरड में आउजित की गई थी जिसके पहले टर्ड में कुछ सकूलों में हूम सेंटर दिया गया था तो कुछ सकूलों में सेंटर नहीं बनाया गया था ऐसे में कहरे स्कूलों ने इसकी शिकायत भी की थी जिसके बाद बोज ने अब हूम सेंटर ही खत्म कर दिया है कबड़ी के उधगाटन मैच में ही बिहार ने मेजबान गुजरात को दी मात गुजरात के हमादाबाद में हुई कबड़्टी असपर्था के उद्घाटन मैच में बिहार की महला टीम ने गुजरात को मात दे कर बिहारीों का दिल जीत किया है बिहार की टीम ने 38-15 अंकों से गुजरात को हराया वहीं बिहार स्टेट कबर्टी असोशियेसन के सचीव कुमार विज्वय सिंग ने कहा कि बिहार की टीम से अभी और बहतर करने के उमीद है वहीं इसको लेकर बिहार ओलंपिक संग के सचीव मुश्टाक एहमद ने बताया कि बिहार की टीम से इस बार बहतर प्रदर्शन के उ दोरा निर्देशीत है एवं गनितक आनंद कुमार के जीवन और उनके साक्षिक कारिकरम सुपर 30 पर आधारित है ये फिल्म जापान के 50 ववेन शहरों में जापानी भाशा में रिलीज हुई है इसकी जानकारी खुद सुपर 30 के संस्थापक आनंद कुमार ने दी है उन्हों अपने सोशल मेडिया प्लाटफॉर्म फेस्बुक से कुछ तस्वीरे साचा करते हुए लिखा कि जापान के 50 ववेन शहरों में जापानी भाशा में सुपर 30 फिल्म रिलीज हुई मैं जब दोक्यों के पिकार्ड ली सिनेमा हॉल में दर्शकों के साथ सिनेमा देखने पहुचा तब शो हाउस फूल था और फिल्म के बाद जिस तरह से जापानी दर्शकों ने मुझे प्यार दिया मैं अभी भूट हो गया अभी जारी रहेगा बारिश का दौर जुलाई और अगस्त से जादा मौनसून सितंबर महिने में महरवान दिख रहा है मौसम विभाग की माने तो आज राज्य के उत्तरपुल दक्षनी भागों के सभी जीलों के एक या दो अस्थानों पर वज़पात के साथ में गर्जन के आश्रंका है इसके लिए मौसम विभाग ने यलो अलर्ट जारी किया है साथ ही आपको सला दी चाती है कि हडा मौसम में घर से बाहर बिलकुल ना निकलने से परहेज करें क्योंकि वज़पात की घटना ने अभी तक कई लोगों की जान ले ली है वही मौसम वग्यानिकों का मानना है कि परदेश में वज़पात हो वर्षा का सिलसिला कुछ समय तक जारी रहेगा वही राज्य के कुछ हिस्सों में मध्यमस्तर की बारिश हो सकती है सफलतम एरपोर्च की सूचिस से नीचे आया दरभंगा एरपोर्च कुछ मेरे पहले यात्रियों के बढ़ती संख्या का रिकॉर्ड कायम करने वाला दरभंगा एरपोर्च अब पीछे होता जा रहा है बता दे कि दरभंगा एरपोर्च से हवाई से शुरू होने के साथ ही इस एरपोर्च ने शुरुआत में खूब रिकॉर्ड बनाए लेकिन घरते विमान और बढ़ते किराय से कम हुए यात्री ने दरभंगा एरपोर्च को सफलतम एरपोर्च की सुची से नीचे कर दिया है बता दे कि दरभंगा एरपोर्च से हाल ही के दिनों में मनमाने धंग से किराय में बढ़ोतरी की गई है जिसके बाद यात्रियों की संख्या में यहां काफी गिरावट दर्ज की गई है, नतीजतन यहां से कई जगों के लिए हवाई सेबा भी बंद कर दी गई है, उडान योजना के वल कागजो पढ़ी दौर रही है, वरतमान में हैदराबाद से लंदन जाना सस्ता और का आना महगा हो चुका है, क्या तेजपरताप यादब की जग्दानन से खत्म हो गई नाराजगी? जहां पाची के परदेश अध्यक्षु जग्दानन सी ने तेजपरताप यादब को गुल दस्ता देकर स्वागत किया, इस दौरान तेजपरताप यादब ने कहा कि मुझे बिहार सरकार में जो जम्मेदारी मिली है, उसे बहुँ भी गंभीरता से निभादा, उन्हों ने अध्यक्ष सोनियां गादी से मुलाकात पर भाज़बा खूब तंजकस रही है, इस पर सोशिल मोदी ने भी लालू नितिश के सोनियां से मुलाकात पर तंजकसते हुए कहा कि सोनियां गादी ने दोनों को मातर 20 मिनट में निप्टा कर कमरे से बाहर कर दिया, ना इनके और यात्रा बिलकुल पसंद नहीं। पर भाज़े बंश्क मानने अधिकारीयों को जूते मारने के सवाल पर कहा कि मुझे नहीं पता है कि उन्होंने क्या बोला है, लेकिन जब से मैं बीहर के जमेदारी सम्हाला हूँ, तब से बरस्ट अधिकारों के साथ पकड़े जाने के बाद उनके साथ क्या होता है या जा लेना चाहिए विश्व चैंपियन ऑस्ट्रेलिया को टी-20 सिरीज हडा कर भारत ने बनाया दो विश्व रिकॉर्ड कप्तना रोई शर्मा की अगवाई वाली टीम इंडिया ने ऑस्ट्रेलिया को तीसरे टी-20 मुकाबले में मात दे कर दो एक सिरीज जीत ली इस जीत के साल भारत ने एक नहीं बलकि दो विश्व रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया है भारतिय टीम अब एक साल में सबसे ज्यादा टी-20 आए जीतने वाले टीम बन गई है इस साल भारत ने इन 29 टी-20 मुकाबले खेलें जिसमें से 21 में जीत दर्ज की है साथ में उन्हें हार काट सामन करना पड़ा है एक मैच का कोई नतीजा नहीं निकला भारत ने इस जीत के साथ पाकिस्तान को पीछे छोड़ दिया है पाकिस्ताने साल दो जोड़ कीस में टी-20 आए जीते थे इसके अलावा यह टी-20 इंटरनेशनल में अपनी सर्जमी पर भारत की दसवी जीत है किरकेट में एक साल के अंदर सबसे ज्यादा मैच जीतने का डिकॉड भी भारत ने अपने नाम कर लिया है भारत के इतिहास में आज की तारिख करिकारणों से है दर्स महान समाज सुधारिक राजवा राम मोहन राय का निधन 1833 में हुआ 1932 में भारतिये फिल्मों के रोमांस की भारतिय गरी तगे एस आर रंगनाथन का निधन 1932 में हुआ रंगनाथन भारत के पुस्त कालाय जगत के जनक थे जिन्होंने कोपलन वर्गी करन तथा क्लासीफाइड केटलॉग का कोड बनाया भारत के मशूर पाश्वग गायत महिंद्र कपुर का निधन 28 में हुआ भारतिय राजमृते गिलेखक और कॉंग्रेस के सदा से सयद एहमद का निधन 27 सितमबर 2015 में हुआ भारत पाक के विदेश मंत्रियों की बात चीत आज वी के दिन 2009 में शुरू हुई परसित भारतिय छुमरी गाय का अश्योभा गुटू का निधन 27 सितमबर 2004 को हुआ भारतिय किरकेट खिलारी लक्षमी पती बाला जी का जन्म 27 सितमबर 1981 को हुआ भारतिय धार्मिक नेता माता अमरिता नंद मई का जन्म 27 सितमबर 1923 को हमारा फर्ज है कि आपको सतर करें इस पीच पी आईवी ने भी एक ट्विट किया है जिसमें बताया है कि एक वेबसाइट the dealership.in के नाम पर petrol pump dealership देने का दावा कर रहे हैं जिसका नाम इंडियन OLCL है पी आईवी ने इस वेबसाइट को फेक बताया है साथी का है कि प्रमा आज फोन हमारी जरूरत हो गई है नार्मल कॉल से लेकर बैंकिंग जैसे बड़े काम अब लोग घर बैठे फोन में कर लेते हैं ऐसे में अगर आपका फोन कहीं खो जाता है तो बड़ी समस्या उत्पन हो सकती है कोई भी आपको ब्लैक मेल कर सकता है सावर फ्रॉड जैसी घटना भी हो सकती है इसे बशनी के लिए आप घर बैठे उनलाइन ही अपने फोन ब्लॉक कर सकते हैं सबसे अच्छी बात यह है कि अगर कुछ दिन बाद आपका फोन वापस मिल भी जाता है तो आप अपने स्मार्टफोन को दो बाड़ा से अन ब्लॉक कर सकते हैं बता दे कि Department of Telecommunication की वेबसाइट Central Equipment Identity Register CEIR से चोड़ी के स्मार्टफोन को ब्लॉक और अन ब्लॉक किया सकता है इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर आज का सवाल है कि दुर्गा पूजा को लेकर आपके इलाके में कितनी चहल पहल है अपना जवाब में कॉमेंट सेक्ष्में लेकर जरूर बताएं आज के लिए बस इतना ही बिहार की तमाम ख़वर के साथ बने रहने के लिए देखते रहें बिहारी न्यूस धन्यवाद